नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर सहमारे इस चैनल वेदिक द्रिश्टी पर दोस्तों अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों अगर आप अपने जीवन में गरीबी, दरिदरता, भाग्य का साथ ना मिलना या परियाप्त धन ना आने की वजह से परिशान चल रहे हैं अगर आपको शक है कि आपके पीछे कोई बुरी आत्मा लगी हुई है, किसी ने आपके उपर काला जादू करवा रखा है, आपके दुश्मन आपका विनाश करना चाहते हैं, तो इन सब समस्याओं का एक ही इलाज रामबान इलाज हम आज के वीडियो में बताएंगे दोस्तों, नीम्बू के टोटके आज से नहीं, बलकि हजारों साल पहले से इस्तिमाल होते आएं हैं जो टोटके आज हम आपको बताने जा रहे हैं, वो हैं नीम्बू के नीम्बू का इस्तिमाल करके उससे आप अपनी हर समस्या का समाधान पा सकते हैं अगर आप जोतिश शास्त्र या वास्तु शास्त्र की किताबों का अध्ययन करते हैं, तो नीम्बू के उपर पूरे ग्यारह अध्याय आपको मिल जाएंगे नौकरी पाने के लिए नीम्बू का इस्तिमाल कैसे आप कर सकते हैं? अपने व्यापार को दोडाने के लिए आप लोगों को नीम्बू का इस्तिमाल कैसे करना चाहिए? अगर आपका शत्रू आपका विनाश करना चाहता है, तो नीम्बू के टोटके से कैसे आप उल्टा आपको वास्तुशास्त्र और जोतिश शास्त्र की किताबों में मिल जाएगी। तो अगर आपका भाग्य सोचुका है, आपके घर पर ऐसी शक्तियां आ गई हैं, जिनके कारण आपके घर में लड़ाई होती रहती हैं। पती पत्नी में बनती नहीं है, तो दोस्तों आज जो टोटके हम आपको बताने जा रहे हैं, वो आपकी सारी समस्याओं का समाधान कर देंगे। दोस्तों नीम्बू का इस्तिमाल ना सिर्फ स्वाद को बढ़ाने के लिए होता है, बलकि स्वास्थ्य की दृष्टी से भी नीम्बू बहुत ज्यादा लाबदायक होता है। साइ नीम्बू के अंदर इतनी ताकत होती है कि वो एक से एक बड़ी समस्या को चुटकियों में खत्म कर सकता है। आपकी कई परेशानियों को कई बाधाओं को एकदम हमेशा के लिए आपके पास से हटा सकता है। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपका जीवन सुखमय तरीके से गुजरे, आपके जीवन में कष्ट कम हो, आपके उपर माता लक्षमी का आशिरवाद हो, भगवान भोलेनाथ आपको आशिरवाद दें तो इस वीडियो को बिना भगाएं अंत तक देख ले क्योंकि इस वीडियो में आज आपको पता चलेगा कि कैसे नीन्बू के दस करके आप अपने जीवन की हर परिशानी को खत्म कर सकते हैं. एक-एक उपाय के बारे में हम बताने जा रहे हैं, तो बहुत गंभीरता से इस वीडियो को पूरा देख ले क्योंकि कई लोग ऐसे होते हैं, जो की वीडियो भगा-भगा के देखते हैं. यकीन मानिये अगर आ अगर हमारी कोशिश से किसी एक इनसान का भी भला हो जाता है, तो हम अपने आपको बहुत सौभाग्यशाली समझेंगे. तो पहले आप कमेंट बॉक्स में हर-हर महादेव लिख दें, क्योंकि अगर भगवान भोलेनाथ ने किसी को आशिरवाद दे दिया, तो काल भी उसक कुछ बिगार नहीं सकता है. तो आखिर नीम्बू के कौन से वो दस उपाय है? ध्यान से सुनले पहला उपाय है, बुरी नजर से बचने के लिए आप लोगोंने अकसर देखा होगा जब ट्रक रास्ते से गुजरता है, गाडिया जब चलती है, या छोटी दुकाने होती है बड़ी दुकाने होती है, उन सब में नीम्बू और मिर्च तंगे हुए होते हैं. इसका मुख्य कारण क्या है, आज हम आपको बता देते हैं. देखिए कहा जाता है कि कुछ पेड पौधों में उनके फल फूलों में अनेक सारे प्राकृतिक गुन होते हैं. जैसे जब भी लू चलती है, और आप अपनी जेब में प्याज रख लेते हैं, तब आपको लू नहीं लगती है, या जहाँ पर ज्यादा गर्मी होती है, वहाँ पर प्याज रखते हैं, तो प्याज गर्मी को सोख लेता है. अगर आपका व्यापार अच्छा चल रहा है, और कोई आपकी दुकान पर नजर लगा देता है, आपके कारोबार पर नजर लगा देता है, तो उसका बुरा असर आपके कामकाच पर पड़ता है, कहा जाता है कि बुरी नजर से हरा पेड भी सूख जाता है, इसी तरह से जो चलता दौरता व्यापार होता है, वो तक बंध हो जाता है, अग आया गया है कि नीमबू का खट्टा और मिर्च का तीखा गुन बुरी नजर वाले व्यक्ती के एकागरता को भंग कर देता है, जिसे वो अधिक समय तक खुद को प्रभावशाली नहीं रख पाता है। के पीछे लगवा रहा है, और अगर आपने पहले से ही नीमबू टांग रखा है, तो ये सारा प्रभाव उल्टा उसके उपर पढ़ जाएगा और वो बरबाद हो जाएगा। इसलिए अगर आप कोई भी व्यापार करते हैं, नीमबू और मिर्ची को जरूर टांग कर रखें दूसरा जो प्रयोग है वो वास्तु दोश को मिटाने के लिए हैं, दोस्तों हम वास्तु ज्यान का अगर आप अध्ययन करते हैं, तो उसमें एक पूरा चैप्टर नीमबू के उपर लिखा हुआ है, पूरा एक अध्याय इसके उपर है, अध्याय नमबर 21 में नीमबू के नहीं कर पाती है, नीमबू के आसपास का वातावर्ण शुद्ध रहता है, नीमबू घर के वातावर्ण को सकारात्मक शक्ति योसे भर देता है, अगर किसी व्यक्ति के घर में नकारात्मक शक्तियां का वास हो चुका है, तो यकीन मानिये उसके घर की कभी बरकत नहीं हो स उस घर के लोग आपस में लड़ाई करते रहेंगे। धन आने के सारे मार्ग बंध हो जाएंगे। घर के खर्चे बढ़ जाएंगे, कर्स के माया जाल में वो फंस्ता चला जाएगा। लेकिन अगर आपके घर पे नींगू का पेड़ है तो आपके घर में सिर्फ सकारात्मक शक्तियां आएंगी। आपके घर का वातावर्ण बहुत अच्छा बना रहेगा। घर के लोगों में हमेशा बनती रहेंगी। सरल भाशा में समझाएं तो आपने भी देखा होगा। कई ऐसे घर होते हैं। जहां परिवार के लोगों में आपस में लड़ाईयां होती रहत होती है। घर में बरकत नहीं होती है और जिस घर की बरकत नहीं होती है वो घर कभी भी आगे नहीं बढ़ पाता है। इसके लिए सबसे बड़ा उपाय जो माना गया है वास्तु दोश को मिटाने के लिए वो है निम्बू के पेड का मतलब अगर आपके घर में निम्बू क पर किसी ने काला जादू करवा दिया है, तंत्रमंत्र करवा दिये हैं। पर किसी ने काला जादू करवा दिये हैं। इतनी ताकत रखते हैं कि वो अपने आप में उन नकारात्मक शक्तियों को सोख लेते हैं और अपने साथ बहा कर ले जाते हैं। इसलिए कोशिश कीजिए कि तालाब या बहती नदी में ही इन्हें बहाए। तीसरा प्रयोग है सफलता पाने के लिए अगर आप नौकरी की तयारी कर रहे हैं, नौकरी नहीं मिल रही या नौकरी कर रहे हैं। आपको प्रमोशन नहीं मिल रहा, आप कर्ज के माया जाल में फंसे हुए हैं, तो अब आपको एक चीज हम बहुत आराम से समझाने जा रहे हैं। बहुत ध्यान से सुनिएगा और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो वीडियो को तुरंट लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में बहुत मेहंत करते हैं, लेकिन आपको मेहंत की अपेक्षा उचित फल नहीं मिल पा रहा है। अब आप ठक चुके हैं, आप नौकरी मिलने की उम्मीद कर रहे हैं, लेकिन आपको नौकरी नहीं मिल पा रही है। आप इंटर्व्यू में पूरी तयारी के साथ जाते हैं, लेकिन आपका सेलेक्शन नहीं होता है, तो इसके लिए वास्तु ज्यान में उपाय साफ साफ लिखा है कि आपको हनुमान जी के मंदिर जाना चाहिए ध्यान रखें वो मंगलवार का दिन ही होना चाहिए जब आप हनुमान जी के मंदिर जाएं, तो आप एक नीम्बू ले लें चार लॉन्द ले लें हनुमान जी के मंदिर में जब आप प्रवेश करें, तो निम्बू में चार लोगों को गाड ले और वहाँ पर बैठ जाएं पाल्थी मारकर आराम से बैठ जाएं और हनुमान चालिसा का पाठ करें पाठ करते हुए जिन्स नीम्बू में चार लॉन्ग गाड़ी है उसको भगवान हनुमान जी महाराज को अर्पित कर दें अगर आप इतना कर लेते हैं तो यकीन मानिये जो आपके उपर बाधाएं आई हुई थी बहुत दूर होंगी अगर आपका मंगल अच्छा नहीं चल रहा था वो अच्छा हो जाएगा नवग्रह आपका साथ नहीं दे रहे हैं तो आपका साथ देना शुरू कर देंगे तो यकीन मानिये अगर आप competition की तयारी कर रहे हैं तो आपको नौकरी मिल सकती है। जरूर करिएगा। दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर दबाएगा। अब चौथा उपाय बताते हैं अगर आपके घर में कोई छोटा बच्चा है या बड़ा बुजुर्ग है या आप खुद है मान लीजिए आपको नजर लग जाती है तो आपको क्या करना चाहिए तो इसमें नीम्बू को बहुत उपयोगी माना गया है। अगर आपके घर में कोई छोटा बच्चा है आप हैं या आपके घर में बड़े बुजुर्ग हैं और ऐसा लगता है उनमें से किसी को किसी ने नजर लगा दी जिसके कारण उसकी तबियत खराब रहती है। तो एक नीम्बू लीजिए पीडित के सिर के उपर से साथ बार घुमाए सिर्फ एक ही निम्बू लेना है फिर ऐसे चाकू को ले लीजिए जिसका कभी इस्तमाल ना हुआ हो। उस चाकू से नीम्बू को दो भाग में काट लीजिए, फिर उसको ले जाकर घर के बाहर या घर से कहीं दूर जमीन में गाड़ दीजिए. अगर आप सिर्फ इतना कर दे, तो जो भी आपके उपर नजर लगी हुई होगी, वो नीम्बू अपने साथ उतार ले जाएगा. तो आप जान पाएंगे कि नीम्बू का अगर आप सही तरीके से प्रयोग करते हैं, तो आपको अपने व्यापार में शुद्धी देखने को मिलेंगी. कई लोग व्यापार जो करते हैं, उनका व्यापार जब चल रहा होता है, तो कई बार लोग नजर लगा देते हैं, जिसके कारण व्यापार एकदम से रुख जाता है. आप ठक जाते हैं कि अब क्या करे? अब तो हम फस गए तो? दोस्तों इसका बहुत सरलसा उपाय है. एक नीमबू को ले लें अपनी दुकान में, आफिस में उस नीमबू को एक चाकू से चार टुकडों में काट लें. अपनी दुकान के चार भागों में उन टुकडों को रख दें. सुभा के समय यह प्रक्रिया कीजिए और शाम के स समय उन चार भागों को उठा लीजिए. सुभा के वक्त आप 10 बजे या 11 बजे भी कर सकते हैं. शाम को 7 बजे के बाद आपको उठाना है. इनको अलग-अलग चार लाल कपडों में बांधना है और ले जाकर किसी भी नदी में बहा देना है. उससे यह होगा कि जो आपकी द दुकान नहीं चल रही है. और आप इतना प्रयोग कर लेते हैं, नीन्बू के साथ तो यकीन मानिये वो जो नजर लगी हुई थी. जो नकारात्मक शक्ति आपके पीछे पड़ गई थी, वो आपसे दूर हो जाएगी. इतना प्रयोग करने के बाद आपकी दुकान से नजर हट जाती है. आपका व्यापार घोडे की तरह दोडने लग जाता है. ये वास्तु विज्ञान में भी लिखा हुआ है. वास्तु शास्त्र की किताबों में साफ साफ लिखा हुआ है. अब हम जो आपको बताने जा रहे हैं, वो है छठा भाग्य को चमकाने का उपाए. दोस तो यकीन मानिये किसी ना किसी ने आपके उपर तोटका करवा रखा है. आप नौकरी की तयारी करकर के ठक चुके हैं, फिर भी आपको नौकरी नहीं मिल रही है और इस तरह की बाते रोजाना हो रही है. आप बहुत परेशान हो गए हैं, शादी नहीं हो पा रही है, व्या आपको नौकरी नहीं मिल रही है या व्यापार में व्रिधी नहीं हो पा रही है, आपका घर बन नहीं पा रहा है. आप लोगों को कुछ नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव दिख रहा है. आपके अंदर नकारात्मक शक्तियां का वास होता चला जा रहा है, तो सिर्फ इस नीम्बू को धोने के बाद आपको 108 बार इस मंतर का जाप करना है। अपने पर्स में रख लीजिए, अपनी जेब में रख लीजिए, आपको ये पेपर देने जा रहे हैं, तब तो ये सब अंदर ले जाने नहीं देते हैं, तो अपने बैग में रख कर ले जाएगा यकीन मानिये जो दुरभाग्य आपके पीछे पड़ा हुआ था वो आपके भाग्य के रूप में बदल जाएगा, अगर आप नौकरी के इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, तो आपका वहाँ पर सेलेक्शन होना तय है, ये हिंदू पुराणों में साफ साफ लिखा हुआ है, इस प्रक्रिया में आपको केवल 3-4 रुपय का खर्चा है, लेकिन यकी तुरंत मजबूत हो जाएगा, लेकिन इसका आपको 108 बार जाप करना होगा, क्योंकि हनुमान जी महाराज को 108 अंक बहुत ज्यादा पसंद है, 108 कोई भी क्रियाएं आप हनुमान जी के लिए करते हैं, वो सफल होती है, और ये क्रिया अगर आप नौकरी के सेलेक्शन के वक करते हैं, किसी कॉम्पिटिशन के वक्त करते हैं, तो आपको सफलता मिलना तय माना गया है, सात्वा है, रोग से मुक्ती हे तु ये अध्यापकों वास्तुग्यान के 41 नंबर पेच पर मिल जाएगा, अगर आपके घर में कोई ऐसा रोगी व्यक्ति है, जो दवाई करा-कर ठक गया है, अस्पताल जाकर पक गया है, और उसका रोग ठीक नहीं हो रहा है, वो परिशान हो चुका है कि अब मैं क्या करूँ, तो जो हम आपको आप बता रही हैं, उसे आप शनिवार के दिन कर सकते हैं, आपको शनिवार के दिन ये करना है कि उस पीडित व्यक्ति के उ उपर से नीम्बू को साथ बार उतरना है। जब आपको उससे नीम्बू के चार टुकड़े करने हैं और किसी चाराहे पर जाना है, जहाँ पर चार रास्ते हो, दाहिने बाएं आगे पीछे, अब वहाँ पर अलग अलग दिशाओं में उन नीम्बू के चार टुकड़ों को फेंक देना है और रात के वक्त ही करना है। आपके घर के बच्चे के उपर आपके उपर या किसी के उपर भी तो वो नकारात्मक शक्तियां उस पर से अपना वास हटा लेगी वो व्यक्ति ठीक हो जाएगा रोगी अगर ऐसा व्यक्ति है जिसके उपर बुरी आत्मा ने अपना वास कर रखा है तो वो आत्मा जरूर उसका पीछा छोड़ देगी दोस्तों ये सारी बातें आपको कही जाने को नहीं मिलेंगी लेकिन हम सिर्फ इसलिए आपको बता रहे हैं कि आपका भला हो सके एक नीम्बू के बारे में आप लोग सोच लीजिये कितना ताकतवर होता है नीम्बू इसी कारण पुराने समय के जो साधु संत महात्मा होते थे वो नीम्बू को जरूर अपने पास रखते थे कि कब कहा नीम्बू की जरूरत पढ़ जाएं और नीम्बू से उस मंतर तंतर क को हटा लिया जाएं अब आठवा उपाय आपको बताने वाले हैं संतान प्राप्ती है तो दोस्तों ये बहुत कम लोगों के लिए होता है लेकिन फिर भी जान लें मान लीजिये आपको संतान नहीं हो रही है कोई ऐसी महिला है जो बांज है जो इस वीडियो को देख रही ह उनकी संतान नहीं है संतान के लिए उपाय कर करके ठक चुकी है तो ये उपाय लिख लीजिये कही कागस पर उत्तरा फालगुनी नक्षत्र एक ऐसा समय होता है जिसे बहुत शुभ माना गया है निसंतान लोगों के लिए अगर आप इस दिन नीन्बू के पौधे की जड़ तोड़ कर लाती है और देसी गाय के दूध में मिला कर पी लेती है तो निश्चित ही आपको संतान की प्राप्ती होगी बहुत विद्वान गुनवान संतान की प्राप्ती होगी अगर आप अनेक कोशिशे करके ठक चुके हैं, लाखों रुपए खर्च कर चुके हैं यकीन मानिये सिर्फ एक प्रक्रिया ये कर लीजिए आपके जीवन में आपको संतान की प्राप्ती अवश्य हो जाएगी लेकिन ये उपाय किसी विशेशग्य से पूछ कर उनकी सलाह लेकर ही करें क्योंकि हर व्यक्ती के शरीर की प्रकृती अलग किस्म की होती है तासीर अलग-अलग होती है ना हुवा हैं अकस्मात धन की प्राप्ती अचानक रुपए की प्राप्ती का उपाय मतलब कह लीजिए आपको कहीं से एकदम से रुपए मिल जाए आप काला बाजारी करते हैं, आप सट्टा बाजारी करते हैं, आप जंगल में गाय चराने जाते हैं, खेतों में काम करते हैं, जो भी हो, अगर आप ये प्रक्रिया कर लेते हैं, जो हम आपको बताने जा रही हैं, तो यकीन मानिये आपको कही ना कहीं से रुपय जरूर मिलें दोस्तों एक नीम्बू लेना है, उसको अपने उपर से हर शनिवार को मतलब ये प्रक्रिया आपको 41 शनिवार तक करनी है। एक ही पीपल के पेड़ के नीचे आप गारते चले जाएं। 41 शनिवार कुल 41 बार आपको किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे नीम्बू गाना है। कहीं से आपको कमिशन मिल जाएगा। कुछ ऐसा हो जाएगा या फिर आप लोगों की प्रापर्टी इतने बड़े दामों में बिक जाएगी जिसका आपको अंदाजा ही नहीं था। तो ये अगर आप कर लेते हैं, 41 शनिवार अपने उपर से साथ बार नीम्बू घुमाकर पीपल के पेड़ के नीचे गाड़ते जाते हैं, तो यकीन मानिये आपको अकस्मात धन की प्राप्ती होना तय है। अब दस्वा उपाय मृत्यु को चक्मा देने का दोस्तों अगर आप लोग सफर पे जा रहे हैं, जैसा आप भी जानते होंगे कई लोग ट्रैवल्स का काम करते हैं।